बावन वर्ष की आईू में मैंने यही महसूस किया कि जीवन बहुत सारे सुनहरे अवसरों से भरबूर है साथ ही साथ मैंने प्यार और प्रकाश की शक्ति को भी महसूस किया थोड़े समय से मैं अनुभाव कर रहा था कि मैं जिस से भी मिलता हूँ वो कुछ ना कुछ खोज रहा है ठीक वैसे ही जैसे कि मैं कुछ विशेश, शायत खुशी, संतोश, मन की शानती दस मास पूर मेरी मुलाकाट लंदन में एक महान आदरनी योगी से हुई तब से एक लंबी तलाश के पश्चात मेरा जीवन, एक दरिया के समान धीरे धीरे विशाल सागर की ओर बहने लगा इस मुलाकात के थोड़े समय बाद ही माउंट आबू राजस्थान से मुझे पीस ओफ माइंड कॉन्फरेंस के लिए निमंतरन मिला जो कि प्रजापिता, ब्रह्मा कुमारी, ईश्वरी, विश्वविद्याले का अंतराश्च्र मुख्याले है इसे प्यार से मधुबन भी कहा जाता है भारत यात्ता की मेरी परसों के एक्छा थी और ये था मेरे लिए समय का बुलावा मेरे दिल की गहराई से बार बार यही आवाज आ रही थी कि इस यात्रा में मेरे प्रश्च्रों का समाधान अवश्य ही मिल जाएगा खैस हम सही सलामत ठीक समय पर आबू रोट पहुच गए आबू रोट अरावली परवतमाला की तलहेटी में स्थित है माउंट आबू समुद्र तल से 4000 फीट की उचाई पर है यहाँ पहुचने के लिए हम एक घंटे तक संकरे और घुमाओदार पहाड़ी विस्तार में पढ़ते रहे हरे भरे मन भावन द्रिश्यों को देखते देखते अंततर ज्यान स्वरोवर प्रांगर में पहुच गए इसका दूसरा नाम Academy for a Better World भी है वहाँ पहुचते ही वहाँ का वातावरन बाहे जगस से बिलकुल ही भिन्द महसूस हुआ जैसे कि हम दिर्वान में प्रवेश कर गएंगे हूँ ऐसा महसूस हो रहा था कि मैं अपने वास्तिविक घर में पहुच गया हूँ इस परिसर में चारों तरफ सने और अपनत्व का आभास हो रहा था जैसे एक परिवार, एक नई परिवार, एक वैश्विक परिवार का हिस्सा हूँ सुव्यवस्था और स्वच्छता हर तरफ दमान थी सुन्दर फूलों, पेड़ पौधों और हरे भरे गहास के मैदानों से हर कोना सजा हुआ था अत्यन्ति गहरी शांती की मैख चारों तरफ चाई वई थी एक ऐसा स्थान जहां शोर गुलका और किसी अपरी बात का नामों निशान ना था सहयोग, सदभावना, सादगी, सहनशीलता, एकता और सम्मान की गुण सरवत्र दिखाई दे रहे थे वायू मंडल में चमपा और चमेली की महक से भेगी, खुशी और आनंद की तरंगे पहली गुई थी जो अलोग एक आनंद की अनुभूती करा रही थी इस विश्व विद्याले द्वारा माउंट आबू में बनाय गया ग्यान सरोवर दूसरा कॉंप्लेक्स था 1995 में पूर्ण किये गए इस केंपस में 1500 महमानों को ठहराने की उत्तम विवस्था के साथ साथ 250 समर्पित राज योगियों की रहने का संपून प्रबंध है रात्री भूजन के पश्चाथ हमें इस इश्वरी विश्व विद्याले के संग्षिप्त इतिहास से अवगत कराया गया 1936 में 60 वर्ष की उम्र में ब्रह्मा बाबा के द्वारा माताओं बेहनों के छोटी से संगठन को लेकर इस इश्वरी विश्व विद्याले की शिरुवात की गई उस परम शक्ति द्वारा कई दिव्य साक्षातकार कराये गए जिन्हें परमात्मा, शिव, अल्लह, आदि कई नामों से जाना चाहता है उन्होंने स्वयम को गुरु नहीं बलकि परमात्मा का माध्यम माना ब्रह्मा बाबा पहले एक सुप्रसद्य रईस और हीरों के भारती व्यापारी थे इन्होंने माताओं और बहनों को संस्था के संचालन का संपूर्ण कारे भारते कर उन्हें सम्मानित कर शक्ति शाली बनाया इन्होंने तरान्वे वर्ष की आयू में अपने भावटिक शरीर को ट्याक कर संपूर्ण उता को प्राप्त किया उनके अव्यक्त होने के बाद इस संस्था का विस्तार तीवर गती से हुआ वर्दमान समय में संस्था का कारुबार उन महान विभूतियों के द्वारा हो रहा है जिनके आयू प्राया अस्ती वर्ष के नस्दीक है और वे दादी के रूप में जानी जाती है दादी यानि बड़ी बेहन जिनोंने संस्था के प्रारंभ में स्वयम को सेवा के प्रती तनमन धन से समर्पित किया यहां की हर सेवा मात्रित्व स्नेह की जलकते रही थी यह दादियां अपनी बड़ी उम्र के बावजूद पूरे विश्व में अठक रूप से निस्वार्थ सेवा हेतु भ्रमन करती रहती ही उसके बाद हमारा परिचे दादी प्रकाश मनी जी से कराया गया जो इस विश्व व्यापी संस्था की मुख्य प्रशासिका है मुझे ग्यात हुआ कि ब्रह्मा कुमारीज का वास्त्विक अर्थ है ब्रह्मा की पुत्रिया 1936 में अपनी बाले अवस्था में ही दादी जी ने इस संस्था में पदार पण किया ततपश्चात इस मायावी दुनिया से संपूर्ण रूप से अलग हो गई वे एक बहुती कुशल संचालिका की रूप में भी उभर कर सामने आई समगर विश्व की राजनायतिक और आध्यात्मिक विभूतियों द्वारा उनको बहुत अधिक सम्मान प्राप्त है दादी जी ने बताया आध्यात्मिक्ता मानव जीवन का सबसे महत्वपूर्ण आयाम है तो सबके जीवन से प्राहल लुप्त हो चुका है दादी जी से संपूर्ण उता में प्राप्त होती ही शुद्धतम, स्वर्णिम, ईश्वरी प्रेम की स्पंदन सद भावना, शांती और संब्रिद्धी से संपन्न युग जहां शेर और बकरी एक घाट पर पानी पीते हूँ जिसकी कलपना सदियों से मानव करता रहा है जहां क्रोथ, स्वार्थ और बेइमानी का नाम और निशान ना हो आथ्यात्मिक सशक्ति करण द्वारा ही मानवता का पुनरोथान संभव है इसी दोरान हमने दिलवाडा मंदिर भी देखा जो भारत में जैन वास्तु कला का एक सरवोत कृष्ट उधारन है परिस्वर विहार के अंतरगत ये देखकर मुझे बहुत आश्चर हुआ कि अत्यनत दुर्गम स्थान परस्थित होते हुए भी यहां उच्च तक्निकी के साधन प्रच्च और बात्रा में उपलब दें यहां पर भोजन पकाने पानी गरम करने के लिए सौर उर्जा का प्रेयोग किया जाता है साथ ही साथ टेलिफोन एक्सचेंज, कंप्यूटर और आपात कालिन प्रकाश विवस्था के लिए भी विद्धुत उत्पादन सौर उर्जा से ही होता है मैंने इस बात पर भी गौर किया कि यहां पर भोजन भी परमात्मा की याद में ही रहकर बनाया चाता है जहां शुद रूप से शाकाहरी भोजन की विवस्था है उस दिल का प्रमुक प्रवचन दादी जान की द्वारा दिया गया जो इस संस्था की स्यूक्त मुक्ष प्रशा सिका है दादी जान की जी लंदन में रहकर विदेश सेवाओं का संचालान करती है दादी जी को एक कुशल वक्ता और मार्क दर्शक होने का वरदान प्राप्त है अपने जीवन के प्रारंबिक दिनों से ही दूसरों के हित का खयाल रखना दादी जी के विशेश धारणा रही है एक आगरचित स्थती और संपून द्रड़ता ये दोनों ही गुण इनके जीवन के विशेश शोभा है इन दादियों की विनमरता, निस्वार्थ प्यार, निरअंकारिता, विनोध वृत्ती और रिदे के विशालता से हर कोई प्रभावित होता है उनका अपना कुछ ना होते हुए भी वो संसार को सब कुछ दे रही है ये दादियां अपने कारे चेहरे पर शिकन लाए बिना अथक रूप से करने के लिए विख्यात है शायद ही ऐसा कोई प्रसंग होगा जब दादियों से भेंट के दौरान, टोड़ी, अर्थात प्यार से निर्मित प्रसाद नप्राप्थ हुआ हो सिर्फ शरीर ही नहीं, मन एवं बुद्धी को भी रूपानी स्थिर्ता मिलती है द्रिष्टी दो व्यक्तियों के बीच सरल वार्तालाप का माध्यम है जिसके द्वारा दूसरी आत्मा के अंतर जगत को गहराई से देखा जा सकता है हर एक रूपानी हस्ते में छोपी पवित्रता और प्रकाश की शक्ती और उसके सद गुणों का दर्शन भी किया जा सकता है एक दिन हम मधुबन भी गए जो ब्रह्मा बाबा की तपस्या स्थली है यहीं से ही संस्था की व्यवस्था संचालित होती है यहाँ पर अभी भी बहुत सारे वरिष्ट भाई बहन रहते ही बहुत सारे ऐसे स्थान है जहां पहुचने मात्र से ही अतिस्तहज रूप से शान्ती की गहरी अनुभूती होती है राजस्थान का पश्चमी भाग जहां पर लोगों के लिए अपनी मूल भूत अभशक्ताओं को प्राप्त कर पाना भी पठिन है अधिक तरह सारे गिस्तान है और पानी की बहुत अधिक कमी है शिक्षा का स्तर भी बहुत निम्न है यहां की जन संख्या का एक बड़ा भाग अपनी मूल भूत स्वास्ते सुविधाओं से वंचित है इसी आवशक्ता को द्यान में रखते हुए जे वाटुमल ग्लोबल हॉस्पिटल और रिसर्च सेंटर नामक भव्वे अस्पताल की स्थापना 1990 में की गई यहां उचस्तरी सभी तरह की आधिनिक स्वास्त सेवाएं प्रदान की जाती है इस सक्षेत्र के एक लाख लोगों को इलाज का लाप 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 हुआ है जिन में से 54,000 जन जाती है साथ दिन कैसे गुसर गए हमें पता ही नहीं चला है बहुत चल्दी ही हमारे आखरी पड़ाव का समय भी नज़्दीक आ गया है जब हम माउंट आबू की तलहेटी में स्थित मदुबन के तीसरे नवनिर्मित परिसर शांती बन के लिए रवाना हुए इसका निर्मार कार्य 1995 में शिरू हुआ और मात्र दो वर्षों की अल्प आवधी में ही इसे पूरा कर लिया गया जो भारत और विश्व के बहुत से स्थानों के लिए अविश्वसनी सा लगने वाला कार्य है इस परिसर के मुख्य आकर्षणों में से एक है अत्यंत विशाल डायमंड जुब्री हॉल जिसमें एक साथ 20,000 लोगों के बैठने की व्यवस्था है यहाँ 15,000 लोगों के ठहरने की व्यवस्था है यहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा सौर उर्जा से चलने वाला कुकर है जो कि प्रति दिन 35,000 से भी अधिक लोगों के लिए भोजन तयार करने की क्षमता रखता है अपने प्रवास के दौरान मैंने पाया कि यहाँ किसी भी तरह के शुल्क का कोई जिक्र नहीं है स्वैच्षिक जहयोग के द्वारा ही इस संस्था का कार्य चलता है ब्रह्मा कुमारी संस्था की मानेताओं का सार जो मेरी समझ में आया वो यह है कि जब हम बदलेंगे तभी ये विश्व बदलेगा वैश्विक जागरिती को मुचा उठाते हुए ये लोग विश्व परिवर्तन के उद्देश्य को समर्पित हैं उन सबका लक्ष, शान्ती, पवित्रता और वसुधैव कुटुम भुकम का है एक ऐसी दुनिया की रचना करना जहां पर भय, चिन्ता, तनाओ और उदासी का नाम और निशान ना हो ये के ऐसी मानिता है जो हमें सभी धार्मिक सीमाओं से उपर ले जाती है मदुबन मैं क्या सोच कर आया था और मैं कौन से विचारों को अपने साथ लेकर जा रहा हूँ मदुबन छोड़ने के बाद मैं इस उमंग, उत्साह और खुशी को अपने डैनिक जीवन में किस प्रकार जीवन्त बनाए रख सकूँगा मनी मन यही योजना बना रहा हूँ इस राज योग के अभ्यास द्वारा मैंने अपने इन शाश्वत प्रश्णों का हल पालिया कि मैं कौन हूँ और परमात्मा कौन है मुझे ये बोध हो गया कि मैं एक आत्मा हूँ, शरीर नहीं मैं एक चैतन्य शक्ती हूँ और भगवान भी एक चैतन्य परन्तु परम शक्ती है वे दिव्य ज्योति बिंदु स्वरूप है उनका नाम परम पिताब परमात्मा शिव है इस आध्यात्मिक अध्ययन ने मेरे जीवन के अत्यन्ती नवीन पहलूँ के द्वार खोल दिये सादगी से सुखी और संतोष पून जीवन जीने का परम ज्यान भी मुझे प्राप्त हुआ अब मुझे निरंतर वर्तमान में जीने का आश्चर जिनक और सुन्दर अनभव हो रहा है मैंने इस बात को गहराई से समझ लिया है कि ब्रह्मा कुमारी इसका ये उद्देश कितना गहरा और विरा अर्थ रखता है कि जब मैं बदलूँगा तभी विश्व बदलेगा कि जब मैं बदलेगा ये लिए ये उन्हां है